नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में जून से होगी शिक्षकों की बहाली, 1932 के खतियान को लेकर जारी रहेगा संघर्ष, Cm champai Soren. झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि सरकार आदिवासी मूलवासियों के हित को लेकर हमेशा गंभीर रही है। झारखंड में 1932 का खतियान लागू करने को लेकर विधानसभा से बिल राज्यपाल के पास भेज दिया गया, जिसे आज तक लागू नहीं किया गया। इस मामले में झामुमो चुप नहीं रहेगा और 1932 के खतियान को लेकर संघर्ष जारी रहेगा। मूलवासियों की क्षेत्रीय भाषाओं और जनजातियों की संथाल, भूमिज, मुंडारी, कुड़ुख भाषा के संरक्षण और उसे बढ़ावा देने के लिए जून से भाषावार प्राथमिक शिक्षकों की बहाली कर पढ़ाई शुरू कराई जाएगी। वे पूर्वी सिंहभूम के पोटका प्रखंड के नुननुनी टांड में इंडी गठबंधन के झामुमो प्रत्याशी समीर मोहंती के पक्ष में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमेशा ही झारखंड को छलने का काम किया है, इसलिए अब सत्ता बदलने का समय आ गया है। 2014 के चुनाव में भाजपा ने महंगाई कम करने, विदेशों में जमा काला धन वापस लाने, प्रतिवर्ष दो करोड़ युवाओं को रोजगार देने, किसानों की आय दोगुनी करने का वादा किया था, लेकिन सत्ता में आने के 10 साल में महंगाई कम नहीं हुई बल्कि वृद्धि हुई है। ईडी ने झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम को भेजा समन। झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को ईडी ने समन जारी किया है। ईडी ने उन्हें 14 मई को पूछताछ के लिए बुलाया है। पिछले दिनों मंत्री आलमगीर आलम के पीएस व निलंबित झारखंड प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी संजीव लाल व सहायक जहांगीर आलम के घर से करोड़ों की कैश बरामदगी हुई थी। ईडी ने संजीव लाल व जहांगीर आलम को 7 मई की देर रात ही गिरफ्तार कर लिया था। वे फिलहाल ईडी की रिमांड पर हैं। इसी मामले में ईडी ने मंत्री को समन जारी किया है। बता दें, निलंबित मुख्य अभियंता वीरेंद्र राम मामले की जांच के दौरान मिले तथ्यों के आधार पर प्रवर्तन निदेशालय ने झारखंड के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को रविवार को समन जारी किया और उन्हें 14 मई को ईडी के रांची स्थित रीजनल ऑफिस में पूछताछ के लिए बुलाया है। हजारीबाग में करंट लगने से हाथी की मौत। हजारीबाग के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के चुटियारो गांव में बिजली का करंट लगने से एक हाथी की मौत हो गई है। सूचना मिलने के बाद वन विभाग के पदाधिकारी और कर्मी घटनास्थल पर पहुंचकर जांच पड़ताल शुरू की है। ग्रामीण बताते हैं कि हजारीबाग के चुटियारो गांव में टमाटर की खेती लगा हुआ है, उसी को खाने के लिए वह खेत में घुसा था। खेत से निकलने के क्रम में हाथी का सूंड बिजली की तार में सट गया, जिससे उसकी मौत हो गई है। वहीं हजारीबाग वन विभाग के रेंजर विजय कुमार सिंह ने बताया है कि चुटियारो गांव में किसानों ने बड़े पैमाने पर टमाटर की खेती की है। सिंचाई के लिए किसानों ने नंगे तार पोल से एक तार खींचा है। बताया जाता है कि खेत से निकलने के दौरान ही हाथी को बिजली का करंट लग गया, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई।
पलामू में कबाड़ी काटने के दौरान विस्फोट से चार लोगों की मौत। कबाड़ी काटने के दौरान हुए विस्फोट में तीन बच्चे समेत चार लोगों की मौत हो गई। यह घटना रविवार की देर शाम पलामू ज़िले के मनातू थाना क्षेत्र के रहैया नौडीहा में हुई है, जहां कबाड़ी काटने के दौरान विस्फोट की घटना हुई है। इस विस्फोट में तीन बच्चे समेत चार लोगों की मौत हो गई। वहीं इस हादसे में दो बच्चे गंभीर रूप से जख्मी भी हो गए हैं, जिनका अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। इस घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस मौके के लिए रवाना हो गई। वहीं पलामू एसपी रिश्मा रमेशन ने इस घटना की पुष्टि करते हुए बताया है कि कबाड़ी में विस्फोट की घटना हुई है। इस घटना में चार लोगों की मौत हुई है। विस्फोट किस वजह से हुआ है, पुलिस इसकी जांच कर रही है। बता दें, मनातू थाना क्षेत्र के रहिया नौडीहा में छोटू नामक व्यक्ति कबाड़ी का कारोबार करता है। रविवार को कबाड़ी समेट कर अपनी दुकान में एक स्क्रैप को काट रहा था। इसी क्रम में विस्फोट की घटना हुई है। झारखंड में मतदान केंद्रों पर पंद्रह हजार फोर कैमरे से निगरानी। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि लोकसभा निर्वाचन 2024 के चौथे चरण में आयोजित सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा और पलामू लोकसभा सीट के सभी मतदान केंद्रों पर अंदर व बाहर की ओर फोर कैमरे से निगरानी रखी जा रही है। इन सभी कैमरों की वेबकास्टिंग जिला निर्वाचन पदाधिकारी स्तर, मुख्यालय स्तर और भारत निर्वाचन आयोग के स्तर पर की जा रही है। इन्होंने कहा है कि झारखंड में होने वाले चौथे चरण के मतदान में लगभग पंद्रह हजार फोर कैमरे से वेब कास्टिंग कराई जा रही है। इन सभी कैमरों को मतदान केंद्रों पर लगाकर इनके फीड चेक कर लिए गए हैं। इन कैमरों से मतदान केंद्र के अंदर और बाहर हो रही गतिविधियों पर नजर रखी जा रही है। धनबाद को बचाना है तो सही प्रत्याशी को जिताकर भेजे सरजू राय। धनबाद को आज बचाने की जरूरत है, साथ ही धनबाद संसदीय क्षेत्र की जनता को सही व स्वच्छ छवि के प्रत्याशी को जिताकर लोकसभा में भेजने की जरूरत है। उक्त बात जमशेदपुर पूर्वी के विधायक सरजू राय ने रविवार को तालडंडा में आयोजित एक संगोष्ठी में बुद्धिजीवियों को संबोधित करते हुए कही है। श्री राय ने भाजपा प्रत्याशी ढुल्लू महतो के संबंध में विस्तार पूर्वक जानकारी देते हुए कहा है कि बाघमारा विधानसभा क्षेत्र में ढुल्लू महतो ने पिछड़ों, दलितों व अल्पसंख्यकों को सबसे ज़्यादा शोषण किया है और इसका प्रमाण है उनके विरुद्ध अब तक दर्ज तिरपन मामले, कुछ मामलों में सजा भी हो चुकी है। उन्होंने कहा है कि ढुल्लू महतो के शोषण करने का एक लंबा इतिहास है, इसलिए बुद्धिजीवी वर्ग की जिम्मेदारी बढ़ जाती है कि धनबाद को बचाने के लिए वे आगे आए और जनता को जागरूक करें। संगोष्ठी के बाद सरजू राय ने प्रेस वार्ता भी की है। गिरिडीह में भाजपा की नुक्कड़ सभा, बाबूलाल ने अन्नपूर्णा के लिए मांगा वोट। गिरिडीह के तीसरी प्रखंड स्थित पालमो में भाजपा द्वारा आयोजित नुक्कड़ सभा में बाबूलाल मरांडी शामिल हुए। उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कार्यों का जमकर सराहना की।
उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी की सरकार में गरीबों के लिए उज्ज्वला योजना, मुफ्त अनाज, आयुष्मान योजना आदि महत्वाकांक्षी कार्य किए गए। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी के 10 वर्षों के कार्यकाल में देश विकासशील से विकसित देश होने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, इसलिए नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनाना है। उन्होंने अन्नपूर्णा देवी के पक्ष में मतदान करने की अपील करते हुए कहा है कि यहाँ विरोधी टिमटिमाता तार लेकर लड़ रहे हैं, ऐसे लोगों से सावधान रहें। उन्होंने कहा कि झारखंड राज्य का गठन बीजेपी की ही then है और कहा है कि राज्य गठन के बाद झारखंड में विकास की गंगा बही है। तेरह मई को आंधी व वज्रपात के साथ बारिश का अलर्ट जारी। मौसम केंद्र ने अलर्ट जारी कर कहा है कि 13 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी और दक्षिणी भागों में कहीं-कहीं गर्जन और तेज हवा का झोंक चलने के साथ वज्रपात होने की आशंका है। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा होने की संभावना है। तेरह मई को राज्य के उत्तर पूर्वी, दक्षिणी और निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्जे की बारिश होने की उम्मीद है। इसका असर पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, दुमका, देवघर, जामताड़ा, धनबाद जिले में देखने को मिलेगा। वहीं 14 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी भागों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्ज की बारिश होने की उम्मीद है। इसका असर साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, दुमका, देवघर, जामताड़ा, धनबाद, गिरिडीह जिले में देखने को मिलेगा। झालसा ने किया होटवार जेल का निरीक्षण। हाई कोर्ट के जस्टिस सह कार्यपालक अध्यक्ष झालसा सुजीत नारायण प्रसाद के दिशा निर्देश पर झालसा की टीम ने रांची जेल का रविवार को निरीक्षण किया है। टीम में सदस्य सचिव झालसा कुमारी रंजना आस्थाना, प्रधान न्यायायुक्त सह अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकार रांची दिवाकर पांडे शामिल थे। केंद्रीय कारा होटवार के निरीक्षण के दौरान वे पुरुष वार्ड में बंदियों से मिले और कम उम्र में दिख रहे बंदियों से उनके उम्र और केस की जानकारी लिए। वहीं महिला वार्ड में महिला बंदियों और बच्चों को दिए जाने वाले पोषाहार की भी जानकारी ली है। चौथे चरण के मतदान से पहले नक्सली साजिश नाकाम, आईडी बरामद। झारखंड के सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र में 13 मई को चौथे चरण में मतदान है। इस बीच सुरक्षा बलों ने नक्सलियों की बड़ी साजिश को नाकाम किया है। कारण सुरक्षा बलों ने नक्सलियों द्वारा लगाए गए बम को बरामद किया है। बता दें, सुरक्षा बलों ने जिले के नक्सल प्रभावित टोटो थाना क्षेत्र के जोजा हातू और हेसा बांध के बीच जंगली क्षेत्र में पाँच किलो का आईडी बम बरामद किया है। इसे सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाने के इरादे से लगाया गया था। पंद्रह मई को तेजस्वी यादव झारखंड के चतरा, कोडरमा, गिरिडीह में करेंगे सभा। बिहार विधानसभा में विपक्ष के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव 15 मई को झारखंड में चार चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। वह चतरा, कोडरमा, गिरिडीह और हजारीबाग में सभा को संबोधित करेंगे। उक्त जानकारी झारखंड प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल के प्रधान महासचिव संजय प्रसाद यादव ने दी है। बता दें, तेजस्वी यादव का चतरा के हंटरगंज हाई स्कूल में बारह बजकर चालीस मिनट पर, वहीं ब्लॉक मैदान बड़ी हजारीबाग में एक बजकर पैंतीस मिनट पर, और पेसरा तांड मैदान बेंगा बांध गिरिडीह में दो बजकर तीस मिनट पर और तीन बजकर पच्चीस मिनट पर कोडरमा लोकसभा के Madhav Tad power house ground Pandihari Jaynagar Koderma में विशाल जनसभा को संबोधित करेंगे। लोगों को पसंद आ रहा संजय मेहता का अंदाज। लोकसभा चुनाव में प्रत्याशियों की ओर से जनसंपर्क अभियान जोरों से चलाया जा रहा है। इसी बीच हजारीबाग से जेबीकेएसएस समर्थित निर्दलीय उम्मीदवार संजय कुमार मेहता अनोखे अंदाज में अपना प्रचार कर रहे हैं। गुरुवार को उन्होंने पतरातू प्रखंड का दौरा कर लोगों से समर्थन मांगा। इस दौरान उन्होंने हेलमेट पहनकर गांव-गांव भ्रमण किया। उन्होंने सुरक्षा का संदेश देते हुए लोगों को जागरूक किया और आगामी चुनाव में अपने पक्ष में मतदान करने की अपील जनता से की है। जनसंपर्क का उनका यह अनोखा अंदाज स्थानीय ग्रामीणों में चर्चा के विषय बना हुआ है। बता दें कि जनसंपर्क के दौरान संजय कुमार मेहता स्थानीयता और झारखंडी मुद्दों को लेकर अपनी बातें रख रहे हैं। ईडी के समन पर आलमगीर आलम की पहली प्रतिक्रिया, स्वाभाविक है समन। राज्य सरकार के संसदीय कार्य एवं ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि वे ईडी के समन के मद्देनजर समय पर जवाब देंगे। उल्लेखनीय है कि ईडी ने 14 मई को उन्हें पूछताछ के लिए क्षेत्रीय कार्यालय में बुलाया है। रविवार को मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा है कि उन्हें ईडी का समन मिला है। दावा किया कि मेरे चरित्र से क्षेत्र के लोगों के साथ साथ विरोधी दलों के नेता भी वाकिफ हैं। पीएस और उसके नौकर के यहाँ से करोड़ों रुपए ईडी को मिले हैं और ऐसे में यह स्वाभाविक है कि ईडी मुझे पूछताछ के लिए तलब करेगा। उन्होंने यह भी कहा है कि अभी उनके पास दो दिन का समय है, वे आवश्यक कागजात तैयार करेंगे। आलमगीर ने दावा किया है कि उनकी छवि खराब करने की कोशिश हो रही है। पलामू में सुरक्षा के कड़े इंतजाम, छह राज्यों की अर्धसैनिक बलों की 40 कंपनी ने संभाला मोर्चा। पलामू संसदीय क्षेत्र के लिए सोमवार को होने वाले मतदान के लिए सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में जहां अर्धसैनिक बलों की तैनाती की गई है, वहीं शांतिपूर्ण मतदान के लिए छह राज्यों की 40 कंपनी सुरक्षा बलों ने मोर्चा संभाल लिया है। मतदान प्रक्रिया को नक्सलियों द्वारा बाधित नहीं किया जा सके, इसे लेकर बिहार राज्य की पुलिस के साथ सीमावर्ती क्षेत्रों संयुक्त रूप से एंटी नक्सल अभियान चलाया जा रहा है। पुलिस अधीक्षक रिश्मा रमेशन ने बताया है कि बिहार की सीमा को सील कर विशेष चौकसी बरती जा रही है। सभी मतदान केंद्रों में पर्याप्त मात्रा पर्याप्त मात्रा में सुरक्षा बलों की तैनाती कर दी गई है। इसके अलावा पुलिस की 55 क्यूआरटी किसी भी अप्रिय घटना से निपटने के लिए हर समय तैनात रहेगी। सीएम चंपई ने पीएम मोदी पर साधा निशाना। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि केंद्र सरकार ने झारखंड को मिलने वाली राशि 136 करोड़ रुपए रोक दिया है। 2022 तक झारखंड में सभी को प्रधानमंत्री आवास देने का वादा किया गया था, जिसके लिए राज्य में 8 लाख परिवारों की सूची तैयार की गई थी, लेकिन केंद्र ने अपनी राशि भेजनी बंद कर दी।
इसके लिए हेमंत सोरेन की सरकार ने लगातार पत्राचार किया, केंद्रीय मंत्री से भी मिले, लेकिन केंद्र सरकार ने ध्यान नहीं दिया। तब तत्कालीन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने तीन कमरों का अबुआ आवास देने का निर्णय लिया। इसके तहत अभी तक दो लाख परिवारों को अबुआ आवास योजना का लाभ दे दिया गया है और जून के बाद कुल नौ लाख से ज़्यादा लोगों को अबुआ आवास का लाभ दे दिया जाएगा। वहीं भाजपा ने राज्य के 11 लाख परिवारों का राशन कार्ड काटकर गरीबों के हक को छीनने का काम किया, तो गठबंधन की सरकार ने 20 लाख परिवारों को हरा राशन कार्ड दिया है। बुढ़ा पहाड़ के आठ बूथों के लिए हेलीकॉप्टर से पोलिंग पार्टी रवाना। पलामू लोकसभा चुनाव के लिए मतदान कर्मियों को मतदान केंद्र के लिए रवाना किया गया। इसी कड़ी में डाल्टनगंज विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत पड़ने वाले कुख्यात रहे बुढ़ा पहाड़ इलाके के आठ मतदान केंद्रों के लिए पोलिंग पार्टी को वायुसेना के विशेष हेलीकॉप्टर से रवाना किया गया। सभी मतदान दल गढ़वा जिले में लैंड करेंगे और 13 मई की सुबह सात बजे से मतदान कराएँगे। सभी मतदान कर्मियों को मेदिनीनगर के जीएलए कॉलेज स्थित डिस्पैच सेंटर से बस द्वारा चियांकी हवाई अड्डा भेजा गया। वहां से सभी को हेलीकॉप्टर में बैठा कर ले जाया गया। इसे लेकर मतदान कर्मी उत्साहित दिखे। कुछ कर्मी पहली बार हेलीकॉप्टर पर सवार होकर मतदान कराने के लिए जा रहे थे। लोहरदगा में नाबालिग से सामूहिक दुष्कर्म, चार भेजे गए जेल। शादी समारोह से अपने घर वापस लौट रहे नाबालिग से झारखंड के लोहरदगा जिले के भंडरा थाना क्षेत्र में चार युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया है। खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और सभी चारों आरोपितों के खिलाफ कार्रवाई की है। बता दें, तीन नाबालिगों को बाल सुधार गृह भेजा गया, जबकि एक आरोपी को पुलिस ने जेल भेज दिया है। पीड़िता अपने परिजनों के साथ भंडरा थाना पहुंचकर चार नामजद आरोपियों के खिलाफ सामूहिक दुष्कर्म को लेकर प्राथमिकी दर्ज कराई थी। हेमंत सोरेन की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की पीठ हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई करेगी, जिसमें झारखंड के पूर्व सीएम ने कथित भूमि घोटाला से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग केस में अपनी गिरफ्तारी को चुनौती दी है। बता दें, झारखंड हाई कोर्ट ने हेमंत सोरेन की उस याचिका को तीन मई को खारिज कर दिया था, जिसमें उन्होंने अपनी गिरफ्तारी को चुनौती दी थी। इस आदेश के खिलाफ झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता हेमंत सोरेन सुप्रीम कोर्ट पहुँचे थे। हेमंत सोरेन ने लोकसभा चुनाव में प्रचार करने के लिए अंतरिम जमानत भी मांगी थी। उन्होंने कहा था कि उनकी गिरफ्तारी के खिलाफ याचिका पर अदालत की ओर से जब तक फैसला नहीं आ जाता, तब तक उन्हें लोकसभा चुनाव में प्रचार करने की अनुमति दी जाए। खूंटी में 148 संवेदनशील मतदान केंद्र। खूंटी लोकसभा क्षेत्र में 148 बूथ को संवेदनशील मतदान केंद्र घोषित किया गया है। लोकसभा चुनाव के लिए सभी मतदान कर्मियों को सुरक्षा व्यवस्था के बीच उनके मतदान केंद्र के लिए रवाना कर दिया गया है। केंद्रों को क्रिटिकल और नॉन क्रिटिकल मतदान केंद्र में विभाजित किया गया।
बता दें, खूंटी के उपायुक्त सह निर्वाची पदाधिकारी ने बताया कि खूंटी लोकसभा क्षेत्र में 148 संवेदनशील बूथ चिन्हित किए गए हैं। इन क्रिटिकल मतदान केंद्रों में सीआरपीएफ के जवान सुरक्षा में तैनात रहेंगे। इन केंद्रों पर वेब कास्टिंग की भी व्यवस्था रहेगी। वहीं खूंटी जिले के उपायुक्त ने कहा है कि सभी मतदान केंद्रों पर वेब कास्टिंग की सुविधा रहेगी। मतदान केंद्र के अंदर और बाहर की सारी गतिविधियों की निरंतर रिकॉर्डिंग होती रहेगी। साहेबगंज के राजमहल में 14 केजी गांजा के साथ दो गिरफ्तार। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर साहेबगंज पुलिस के द्वारा लगातार जांच अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में रविवार को राजमहल पुलिस ने 14 किलो 700 ग्राम गांजा के साथ दो तस्करों को गिरफ्तार किया है। ये इस थाना क्षेत्र में मादक पदार्थों की तस्करी के मामले में दूसरी बड़ी कार्रवाई है। ये जानकारी एसडीपीओ विमलेश कुमार त्रिपाठी ने रविवार को प्रेस वार्ता में दी है। दरअसल साहिबगंज पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली कि कुछ लोग राजमहल थाना क्षेत्र में अवैध तरीके से गांजा की तस्करी करने वाले हैं। एसपी के दिशा निर्देशानुसार अंचलाधिकारी अशोक कुमार सिन्हा के नेतृत्व में एक टीम गठित की गई थी। जमशेदपुर में 10 दिवसीय समर कैंप सोमवार से। एपीजे ए कलाम हाई स्कूल में प्रत्येक वर्ष के भांति इस वर्ष भी 10 दिवसीय समर कैंप का स्कूल प्रांगण में 13 मई से आयोजन किया जा रहा है। इसमें बच्चों के बीच फुटबॉल, क्रिकेट, बॉक्सिंग व शैक्षणिक प्रशिक्षण एवं कार्यक्रम वरिष्ठ कोच के माध्यम से किया जाएगा। बच्चों को पढ़ाई के माध्यम से खेल की बारीकियों की भी जानकारी दी जाएगी। उक्त जानकारी डॉक्टर अफरोज शकील व मोहम्मद ताहिर हुसैन ने दी है। उन्होंने बताया है कि इंडोर खेल की व्यवस्था की गई है। इसमें बच्चे कैरम बोर्ड, लूडो, चेस व रेन डांस की भी प्रतियोगिता में भाग ले सकेंगे एवं सम्मान समारोह सह समापन समारोह के दिन बच्चों को पुरस्कृत भी किया जाएगा। धन्यवाद।